नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चनल ultimate knowledge पर दोस्तों अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं विरिश रासी के लोगों के बारे में और जानेंगे विरिश रासी के लोगों के लखी चार्म के बारे में अपनी आज की इस वीडियो में हम तक माने जाते है दोस्तों यदी बात करें रासी चक्र की, तो रासी चक्र में विरिष रासी दूसरे श्थान पर आती है जिसका स्वामिग रह शुक्र को माना जाता है। विरिष राशी का प्रतीक चिन बैल होता है और बैल सोभाव से ही परिश्रमी और वीर्यवन माना जाता है इसका प्रभाव इस राशी के जातकों पर भी दीखा जाता है विरिष राशी के जातक सोभाव से बहुत परिश्रमी और शक्तिसाली होते हैं वैसे तो विरिष राश पुत्र के बीच आपसी संघर्स और कलेह बनी रहती है इसलिए यदि विरिश्राशी के लोग अपने जीवन में पिता और पुत्र के संबंद को मधूर बनाना चाहते हैं तो इसके लिए उन्हें सूर्य उपासना करनी चाहिए और साथी साथ सूर्य को जल्भी अर्पित करना चाहिए ऐसा करने से पिता और पुत्र के बीच संबंद मधूर होने लगते हैं साथी साथ दोनों लोगों को अपने जीवन में कुछ संयम भी रखना चाहिए यदि बात करें विरिश्राशी के लोगों के लखी चार्म की तो विरिश्राशी का स्वामिग्रह शुक्र होता ह और शुक्र को माता लक्ष्मी का दिन माना जाता है माता लक्ष्मी को सफेद कोडियां बहुत अच्छी और पसंद होती हैं इसलिए यदि विरिश्राशी के लोग अपने जीवन में अपने भाग्य को प्रवल करना चाहते हैं तो इसके लिए उन्हें अपने पास सदेव कवेद कोडी रखते हैं तो वास्तव में ऐसा करने से उनका भाग्य प्रवल होता है और उन्हें हर कारई में सफलता प्राप्थ होती है विरिश्राशी के लोगों के लिए 7 नंबर भी बहुत लगी माना जाता है । इसलिए यदि विरिश्राशी के लोग अपने जीवन में अपने किसी भी कार्यों को साथ नंबर के साथ शुरू करते हैं तो ऐसा करने से भी विरिश राशी के लोगों को अपने जीवन में सफलता प्राप्त होती है विरिश राशी के लोगों के लिए दक्षिनावर्ती संख भी बहुत लखी माना जाता है इसलिए यदि विरिश राशी के लोग अपने जीवन में अपने घर में दख्षिना वरती संख ला करके रखते हैं तो ऐसा करने से भी विरिश राशी के लोगों को अपने जीवन में सफलता प्राप्त होती है दोस्तों लकी चार्म एक ऐसी चीज होती है जो आपके दुरभाग्य को सौभाग्य में बदल देता है और आपको सदेव बुरी चीजों और बुरे समय से बचाए रखता है अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग वीडियो क लाइक कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ सेर कर सकते हैं अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद